Hello friends, class ninth NCERT mathematics के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आप समझेंगे exercise 8.1 के question number one and two. तो क्वेश्चन नंबर वन, एक चतुर्भुज के कोण तीन अनुपात पाँच अनुपात नौ अनुपात तेरह के अनुपात में है। इस चतुर्भुज के सभी कोण ज्ञात कीजिए। यह क्वेश्चन परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन में चतुर्भुज के सभी कोणों का अनुपात दिया गया है तो हम मान लेते हैं। अब तीन अनुपात पाँच अनुपात नौ अनुपात तेरह में दिए गए हैं तो हम इन सभी में x की मल्टीप्लाई कर देते हैं। कोई ना कोई कॉमन फैक्टर इन सभी में है तो वो हम x मान लेते हैं कि वो कॉमन फैक्टर x है तो उसकी हम सभी से गुणा कर देते हैं। Three x, five x, nine x और और थर्टीन एक्स है। ये क्या है? सभी कोण आ गए। चतुर्भुज के अंतः कोणों का योग कितना होता है? 360 डिग्री होता है। तो चतुर्भुज के कोण क्या है? Three x, five x, nine x और थर्टीन एक्स है। तो इस प्रकार three x plus five x plus nine x plus thirteen x है। इन सभी कोणों का योग कितना है? 360 डिग्री है। तो इन सभी को जोड़िए, three x plus five x eight x plus nine x seventeen x plus thirteen x, seventeen plus thirteen कितना? थर्टी एक्स। तो thirty x is equal to three hundred sixty degree और हमें एक्स ज्ञात करना है तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया? Three sixty divide by thirty degree. तो ये हमारे पास इससे ट्वेल्व पे कट गया, तो x is equal to कितना आ गया? ट्वेल्व डिग्री आ गया। तो x का जो मान आया है वो ट्वेल्व डिग्री है। तो अब हम three x, five x, nine x और थर्टीन एक्स के मान ज्ञात कर सकते हैं। तो three x is equal to, तो थ्री इंटू एक्स का मान कितना है? ट्वेल्व डिग्री है, तो इसमें ट्वेल्व डिग्री रख दीजिए, कितना आ गया? थर्टी सिक्स डिग्री। अब हमारे पास फाइव एक्स है, तो फाइव एक्स, तो फाइव इंटू ट्वेल्व तो कितना हो गया हमारे पास? सिक्सटी डिग्री हो गया इस कोण का मान। फिर हमारे पास नाइन एक्स, तो nine into twelve degree is equal to one hundred eight degree हो गया। फिर हमारे पास थर्टीन एक्स, तो कितना हो गया? Thirteen into twelve is equal to कितना हो गया? One hundred fifty six degree हो गया। तो।
तो अतः चतुर्भुज के कोण हैं 36 डिग्री, 60 डिग्री, 108 डिग्री और 156 डिग्री हैं। यही हमने ज्ञात करना था, ये हमने ज्ञात किया। अब आप इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उम्मीद है आपने इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लिया है। अब हम क्वेश्चन नंबर टू को हल करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, यदि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हों तो दर्शाइए कि वह एक आयत है। तो क्वेश्चन में दिया है ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। ये हमारे पास ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है जिसमें विकर्ण ए सी और बी डी क्या है, बराबर है। तो विकर्ण ए सी बराबर है विकर्ण बी डी के। हमें सिद्ध करना है कि ए बी सी डी एक आयत है। ये हमें सिद्ध करना है कि ए बी सी डी एक आयत है। यदि समांतर चतुर्भुज का एक कोण 90 डिग्री का हो जाए तो वह समांतर चतुर्भुज एक आयत होती है। कोण ए बराबर 90 डिग्री यदि हम सिद्ध कर देते हैं तो यह समांतर चतुर्भुज एक आयत होगा। प्रमाण, त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज बी ए डी में, बी ए डी में ए बी भुजा दोनों त्रिभुजों में क्या है, उभयनिष्ठ है। तो ए बी बराबर है बी ए, क्या ये उभयनिष्ठ है दोनों त्रिभुजों में, उभयनिष्ठ। और बी सी बराबर है ए डी, ये दोनों भुजाएं क्या हैं, बराबर है, क्योंकि ये समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं हैं। और ए सी बराबर है बी डी, तो ए सी बराबर है बी डी, ये क्या है, दिया है। समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी के विकर्ण क्या है, बराबर है, तो ये दिया है। तो इस प्रकार त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम होगी त्रिभुज बी ए डी के। साइड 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 सर्वांग समता कसौटी से ये दोनों त्रिभुज क्या हो गई है, सर्वांगसम हो गई हैं। और सर्वांगसम त्रिभुजों में संगत भाग क्या होते हैं, समान होते हैं। ए बी सी का कोण बी बराबर है बी ए डी का कोण ए के by C P C T, C P C T यानी corresponding parts of congruent triangle are equal, या सर्वांग सम त्रिभुजों में संगत भाग समान होते हैं। इसको हम नंबर एक मान लेते हैं। परंतु परंतु angle A plus angle B बराबर है 180 डिग्री।
क्योंकि ए डी समांतर बी सी है, ये समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं हैं, सम्मुख भुजाएं समांतर होती हैं, और ए बी क्या है, एक तिर्यक रेखा है। यदि दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा प्रतिच्छेद करे तो तिर्यक रेखा के एक ही ओर बने अंतःकोणों का योग 180 डिग्री होता है। इस प्रकार angle A plus angle B बराबर है 180 डिग्री। अब हम एंगल बी की जगह हम क्या लिख सकते हैं, एंगल ए लिख सकते हैं। तो angle A plus angle A बराबर 180 डिग्री, कहाँ से, एक से। एक में क्या है कि बी एंगल है वो किसके बराबर है, एंगल ए के बराबर है। तो दो एंगल ए बराबर कितना हो गया, 180 डिग्री हो गया, और एंगल ए बराबर कितना हो गया, 180 डिग्री बटे में दो, तो ये कट गया किस पे, 90 डिग्री, तो 90 डिग्री आ गया। तो एंगल ए बराबर कितना आ गया, 90 डिग्री। तो इसको लिख सकते हैं, अतः एंगल ए बराबर 90 डिग्री है। तो यही हमने सिद्ध करना था कि एंगल ए बराबर 90 डिग्री हो तो ए बी सी डी जो समांतर चतुर्भुज है वो एक क्या होगी, एक आयत होगी। तो अतः ए बी सी डी क्या है, एक आयत है, क्योंकि समांतर चतुर्भुज का एक कोण समकोण हो तो वह आयत होता है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर दो को हल किया। अब आप क्वेश्चन नंबर टू का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उम्मीद है आपने क्वेश्चन नंबर टू का स्क्रीनशॉट ले लिया है। मैं Anil Aitan उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में समझाए गए क्वेश्चन नंबर वन और टू आपको समझ में आए हैं।